Hi everyone, pm Yasasvi scholarship वाले स्टूडेंट के लिए अच्छी खबर है। अब सभी स्टेट का SNO यानी स्टेट नोडल ऑफिसर का कॉन्टैक्ट नंबर और ईमेल जारी कर दिया गया है, जिन्हें कि आप लोग को फॉर्म भरने में आ रही प्रॉब्लम को बता सकते हैं। अगर आपका स्कूल फॉर्म जमा नहीं लेता है या फिर आपका स्कूल आपका फॉर्म को वेरीफाई नहीं करता है, उस स्थिति में आप लोग अपने स्कूल के खिलाफ SNO को कंप्लेन भी कर सकते हैं। तो SNO का आप लोग अपने अपने स्टेट का कॉन्टैक्ट नंबर कैसे निकालेंगे, तो इस वीडियो में हम आपको बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप बताएंगे, तो आप वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। तो देखिए, SNO Ka Contect Number निकालने के लिए सबसे पहले आपको national_scholarship_portal पर आना होगा और यहाँ पर आने के बाद आपको जो है नीचे की ओर स्क्रॉल करना है, जहाँ की आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा पब्लिक कॉर्नर, और पब्लिक कॉर्नर में ही आपको जो है यहाँ पर 4 नंबर में देखिए लिखा होगा search scheme wise nodal officer, तो इसी पर जो है आप लोग को क्लिक कर लेना है। तो चलिए इस पर हम क्लिक करते हैं। तो आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस प्रकार से ओपन होगा, जहां कि आपको जो है सिर्फ स्टेट वाले पर यहां पर टिक करना है, मिनिस्ट्री वाले में आपको टिक नहीं करना है। तो चलिए हम स्टेट पर क्लिक टिक कर लेते हैं। तो आप जैसे ही टिक करेंगे तब जो है आपके सामने जो है डिस्ट्रिक्ट और जोन खुलेगा। तो ये सब में आपको कुछ भी नहीं करना है, आपको जो है मिनिस्ट्री में जो है क्लिक कर लेना है। तो मिनिस्ट्री आपको जो है सेलेक्ट करना है। तो मिनिस्ट्री में आपको सेलेक्ट क्या करना है, तो मिनिस्ट्री में जो है आपको ये चीज़ सेलेक्ट करना है, जो कि यहाँ पर आपको लिखा हुआ मिलेगा department of social justice and empowerment backward class. तो इसको आपको सेलेक्ट कर लेना है। अब आपको जो है स्कीम में सेलेक्ट करना है। तो स्कीम में जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो है दो जो है ऑप्शन मिलेगा, तो आपको जो है सेकेंड वाले पर टिक करना है इस पर। तो चलिए इस पर हम टिक कर लिए। इसके बाद आप जो भी स्टेट से बिलोंग्स करते हैं वो यहाँ से आपको स्टेट सेलेक्ट कर लेना है। जैसे कि अगर आप लोग यू उत्तर प्रदेश यानी यूपी से हैं तो आपको जो है अपने स्टेट को सेलेक्ट कर लेना है, और जो भी यहाँ पर आपको कैप्चा दिख रहा है इसे आपको जो है यहाँ पर फिल करके सबमिट के बटन पर क्लिक करना है। तो चलिए इस कैप्चा को हम फिल कर लेते हैं। तो जैसा कि यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे 6 है, फिर देखिए यहाँ पर बड़ा वाला जेड है तो वो कर लिए, फिर 7 है, फिर एम है, फिर 9 है, उसके बाद भी है। इसके बाद आपको जो है सबमिट कर लेना है। आप जैसे ही सबमिट करेंगे तो आपका स्टेट का जो भी नोडल ऑफिसर होगा उसका यहाँ पर नाम लिखा हुआ मिलेगा। जैसे कि यहाँ पर है वंदना कुंदन लाल वर्मा। तो आपका स्टेट यूपी वाले का जो है स्टेट नोडल ऑफिसर यही है, जिनका कि यहाँ पर कॉन्टैक्ट नंबर और ईमेल दोनों ही आपको मिलेगा। इनका एड्रेस भी आपको जो है यहाँ पर देखने को मिलेगा, ये कहाँ पर बैठते हैं। तो देखिए इनका एड्रेस है टेंथ फ्लोर इन इंदिरा भवन, अशोक मार्ग, लखनऊ। तो सभी स्टेट जो है अपने अपने स्टेट का राजधानी यानी कैपिटल में ही बैठते हैं। उसी प्रकार से आप लोग जो है अगर जो है अदर स्टेट के हैं, जैसे कि आप लोग अगर मानकर चलिए कि कोई भी जैसे कि मध्य प्रदेश ही ले लेते हैं, फिर यहाँ पर आप लोग जैसे ही सबमिट करेंगे तो देखिए मध्य प्रदेश का यहाँ पर निकल कर आ गया, जो कि अनिल कुमार सोनी है। इनका देखिए कॉन्टैक्ट नंबर नहीं है। तो कोई कोई जो है स्टेट नोडल ऑफिसर का आपको कॉन्टैक्ट नंबर नहीं मिलेगा, तो इसमें आपको जो है कुछ दिन के बाद देखना है और ट्राई करना है। हो सकता है बाद में यहाँ पर कॉन्टैक्ट नंबर जो है अपडेट किया जाएगा, लेकिन यहाँ पर ईमेल मिलेगा तो उस स्थिति में जिनका कॉन्टैक्ट नंबर नहीं है उनको जो है ईमेल कर देना है आपको, आपका स्क्रीनशॉट वगैरह सारा कुछ ले लेना है कि सर हमको फॉर्म भरने में ये प्रॉब्लम आ रहा है, या फिर आपके स्कूल वेरीफाई नहीं करता है तो उस स्थिति में आपको जो है कंप्लेन करना है, या फिर आपका स्कूल रजिस्ट्रेशन नहीं करता है एनएसपी पर और कुछ बोलता है तो उस स्थिति में जो भी बोलता है वो सारी चीज़ें आपको लिखकर इनको मेल कर देना है, तब उस स्कूल के खिलाफ जो है कार्रवाई होगा। अगर आपको जो है फिजिकली विजिट करना है तो उस स्थिति में ये एड्रेस पर आप लोग जाएंगे और बोलेंगे कि pm Yasasvi का स्टेट नोडल ऑफिसर से हमें बात करना है, SNO से बात करना है, तो आपको जो है वहाँ पर बता दिया जाएगा। जैसे कि कोई कोई स्टेट बिहार वाले भी होंगे तो देखिए बिहार हम सेलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ पर देखिए सबमिट करते हैं। तो देखिए बिहार में जो भी है पूनम कुमारी है, इनका देखिए मोबाइल नंबर भी है और यहाँ पर ईमेल भी है। कहाँ बैठते हैं तो देखिए B C E B C welfare department Bihar Patna, जो कि पटना में है, ये सचिवालय में ही बैठते हैं। तो सचिवालय आप लोग जाएंगे अपने अपने स्टेट का तो आपको मिल जाएगा। तो इस प्रकार से अपने अपने स्टेट का आप लोग जो है SNO यानी स्टेट नोडल ऑफिसर का कॉन्टैक्ट नंबर निकालिए और जो भी आपका प्रॉब्लम है आप उनको बता सकते हैं कि सर हमको जो है ये फॉर्म भरने में प्रॉब्लम आ रही है। आपको हम डिस्ट्रिक्ट नोडल ऑफिसर का भी कॉन्टैक्ट नंबर दिए हैं पहले, तो वो वो भी आप लोग जानते ही हैं, वो वहाँ से आपको सोल्यूशन नहीं मिलता है तो उस स्थिति में आप लोग SNO से बात कर सकते हैं। अगर डायरेक्ट भी आप लोग एस SNO से बात कर सकते हैं, वहाँ आपको क्या क्या बोला जाता है वो शायद पूछेंगे कि डिस्ट्रिक्ट नोडल ऑफिसर से आप बात किए हैं या नहीं, तो उस स्थिति में जो है अपना यहाँ से आप लोग अपना हेल्प ले सकते हैं। मेरे से जितना होता है बच्चों हम आपका हेल्प करते ही करते हैं। जो भी प्रॉब्लम है उसका क्या सोल्यूशन है हम आपको बताते हैं। जैसे कि किसी कि, कि, किन्हीं किन्हीं का जो है स्कूल का नाम शो नहीं हो रहा है तो इसका जो है कारण आपका स्कूल वाले हो गए, हम उसमें कुछ भी नहीं कर सकते। हाँ, हम आपको बता सकते हैं कि इस वजह से जो है आपका स्कीम शो नहीं हो रहा है या फिर आपका स्कूल का नाम शो नहीं हो रहा है, जैसे कि मोस्टली स्टूडेंट का स्कीम शो नहीं हो रहा है, तो इसका यही कारण है कि आपका स्कूल का केवाईसी कंप्लीट नहीं है या फिर आपका स्कूल का सॉरी, जब जब आप लोग भरते होंगे तो आपका प्रेजेंट क्लास शो नहीं होता है, तो आपको स्कूल का जो है अपने अपने स्कूल को आपको कहना पड़ेगा कि सर ये जो है pm Yasasvi scholarship हम भर रहे हैं वो, वो जो है तो क्लास प्रेजेंट शो नहीं हो रहा है, तो उस स्थिति में जो है pm Yasasvi के लिए जो है जो भी क्लास जैसे कि नाइन्थ है या फिर एलेवेंथ है तो उनके लिए जो है ये चीज़ें जो है अवेलेबल करना पड़ेगा। और जो रिन्यूअल वाले हैं उनके लिए टेंथ का भी जो है ऑप्शन वहाँ पर डालना पड़ेगा, और जो एलेवेंथ वाले हैं उनके ट्वेल्थ का भी ऑप्शन डालना पड़ेगा, तभी ये चीज़ें शो होता है। हम मेरे से नहीं होता, मेरे से होगा तो हम तो कर ही देंगे, जो मेरा स्कूल रहेगा वो उसी को हम कर सकते हैं ना, सबको तो नहीं कर सकते। तो आशा करते हैं आप सभी स्टूडेंट जो है अपने SNO Ka Contect Number निकालेंगे और उनको जो है प्रॉब्लम बताएंगे। तो आपका जो है फॉर्म भरने का लास्ट डेट है 31 जनवरी 2024। इससे पहले तक जो है आप लोग अपना अपना फॉर्म को फाइनल सबमिट कर लीजिए और अपने स्कूल में आपको डॉक्यूमेंट जमा करना है। तो डॉक्यूमेंट क्या-क्या जमा करना है हम आपको बहुत सारे वीडियो में बताएंगे, तो ये भी तो बताए हैं, तो ये वीडियो में हम आपको कुछ भी बताएंगे नहीं क्योंकि ये बस फालतू का लंबा हो जाएगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, और जो भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो कर लीजिए, आगे भी आपको इसी तरह से अपडेट मिलते रहेगी। Thanks for watching.